हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक एकड़ में कितना बीघा होता है इस पर चर्चा करने वाले हैं। लेकिन इसको बताने के पहले हम आपको ये बता देते हैं कि जो एकड़ का मान होता है वो पूरे भारत में हर कोना कोना में सेम होता है और साथ में विश्व में भी सेम होता है। जैसे कि अगर हम बात करें एक एकड़ बराबर, एक एकड़ बराबर होता है चार हजार अड़तालीस वर्ग मीटर, चार हजार अड़तालीस वर्ग मीटर। और गज में बात करें तो होता है अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज। तो ये जो मान है, एक एकड़ का मान जो है 4048 वर्ग मीटर या तो फिर 4840 वर्ग गज जो मान है ये पूरे भारत में सेम होता है और दूसरे देशों में भी यही रहता है। लेकिन अगर हम बीघा की बात करें या फिर कट्ठा की बात करें या फिर धूर की बात करें, ये सब का जो मान है, बिस्वा भी, ये सब का जो मान है अलग अलग स्टेट में अलग अलग जगह में चेंज होता है। यह देसी यूनिट है, क्षेत्रफल का एक देसी यूनिट है, जगह जगह पर चेंज करता है। लेकिन आपके मन में सवाल उठता होगा कि यह चेंज क्यों करता है, तो इसको जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा एक और वीडियो। लग्गी के विषय में हम वीडियो बनाए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर के आप देख लीजिएगा। देखिए लग्गी के आधार पर ही बीघा कट्ठा धूर का मान चेंज करता है। बोलिएगा यहाँ पर लग्गी क्या है? देखिए लग्गी को यहाँ पर पैमाना के रूप में लिया जाता है। कहीं पर चार हाथ का लग्गी चलता है, कहीं पर पांच हाथ का लग्गी चलता है, कहीं पर छह हाथ का चलता है, यानी चार से बारह हाथ का कुल टोटल लग्गी चलता है। तो चार हाथ का कहीं चल रहा है तो उसका बीघा का मान वहां पर कुछ और होगा। अगर कहीं पांच हाथ का लग्गी चल रहा है तो वहां पर बीघा कट्ठा धुर का मान कुछ और होगा। कहीं पर छह हाथ का चल रहा है तो वहां पर कुछ और होगा, है कि नहीं? तो ये वीडियो आप जरूर देख लीजिएगा, तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सब का मान चेंज क्यों करता है। लेकिन ये सब मान चेंज नहीं करता है, ये एक तरह से सरकारी यूनिट है, हर जगह क्या होता है, समान होता है। तो देखिए यहां पर कुछ नोट है, इसको याद कर लीजिए। देखिए कि एक एकड़ में होता है 1.6 pakka bigha, pakka bigha kachha bigha. देखिए यूपी, हरियाणा, पंजाब वगैरह तरफ कच्चा बीघा pakka bigha दोनों का प्रयोग किया जाता है, दोनों का प्रयोग किया जाता है। जो वहां के होंगे वो जानते होंगे, लेकिन बहुत सारे स्टेट में नहीं भी किए जाते हैं। मैंने हर स्टेट का इसमें जिक्र किया है, आपको चिंता करने की बात नहीं है। अगर हम आपके स्टेट का अगर जिक्र नहीं किए हैं तो आप एक एकड़ में कितना बीघा होता है आप निजी पटवारी से या फिर लेखपाल वगैरह से पता कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको यहां से समझना है, ज्ञान को अर्जन करना है। देखिए यहां पर क्या लिखा गया है, एक एकड़ में होता है 1.6 pakka bigha. ये सब जो प्रयोग किया जाता है pakka bigha का मान कि एक एकड़ में 1.6 pakka bigha होता है, ये बिहार में, यूपी में, राजस्थान में, पंजाब में, हरियाणा वगैरह में प्रयोग किया जाता है। अब देखिए कच्चा बीघा, कच्चा बीघा जो होता है एक एकड़ में होता है 4.8 kachha bigha, और ये भी बिहार यूपी राजस्थान तरफ प्रयोग किया जाता है। हम आपको बताएंगे कि 1.6 pakka bigha इसका मतलब क्या हुआ, हम सब बताएंगे, चिंता करने की बात नहीं है, लेकिन अभी थोड़ा सा इसको हम रीडिंग डाल लेते हैं। फिर एक एकड़ में होता है 2.5 बीघा, और ये प्रयोग होता है गुजरात राजस्थान में। हाँ, एक चीज आपको और बता देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर जाने कि एक एकड़ में होता है 1.6 pakka bigha बिहार यूपी राजस्थान तरफ, लेकिन एक ही स्टेट में भी अलग-अलग जगह पर अलग मान हो सकता है। ऐसी बात नहीं है कि हर जगह बिहार यूपी में 1.6 pakka bigha का ही एक एकड़ होगा, ऐसी बात नहीं है, चेंज हो सकता है। यह देसी यूनिट है, क्षेत्रीय यूनिट है, इकाई है। ओके, अब देखिए आगे यहाँ एक एकड़ में होता है 5 बीघा, और 5 बीघा कहाँ पर होता है? हिमाचल प्रदेश में होता है, उत्तराखंड में होता है। फिर हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में 5.378 बीघा भी होता है। देखिए तो हिमाचल प्रदेश उत्तराखंड में 5 बीघा में भी एक, एक एकड़ होता है और 5.378 बीघा में भी एक एकड़ होता है। ओके, अब देखिए 3.025 बीघा में असम पश्चिम बंगाल में एक एकड़ होता है, यानी इतना बीघा बराबर एक एकड़ होता है। फिर इतना बीघा बराबर एक एकड़ होता है कहां पर? मध्य प्रदेश में। तो इस तरह से देखिए अलग-अलग जगह पर अलग-अलग राज्य में जो बीघा का मान है अलग-अलग दिया गया है, जो एकड़ को क्या कर रहा है, प्रदर्शित कर रहा है। तो देखिए यहां पर थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि अगर, अगर एक एकड़ में होता है 1.6 बीघा तो इसका मतलब क्या हुआ। सबसे पहले आप जान ही रहे हैं कि एक एकड़ में कितना होता है, 4048 वर्ग मीटर। चलिए देखिए अब हम एक एग्जाम्पल लेते हैं यहीं से, देखिएगा इसको ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। एक एकड़ बराबर कितना है, एक एकड़ बराबर है 1.6 pakka bigha, और ये प्रयोग कहाँ किया जाता है, यूपी बिहार वगैरह तरफ, ठीक है, यानी उत्तरी भारत में। अब देखिए इतना है, इस एग्जाम्पल को आप देखिए, सब एग्जाम्पल को उसी तरह से आप निकाल दीजिएगा। हम करने ये जा रहे हैं कि जैसे कि एक एकड़ में होता है 4048 वर्ग मीटर, तो एक pakka bigha में उस जगह पर कितना वर्ग मीटर होगा, ये चीज यहां पर हम जानेंगे। देखिए ध्यान से सुनिए। अच्छा ये बताइए आप, एक एकड़ में कितना होता है, 4048 वर्ग मीटर। कितना होता है, 4048 वर्ग मीटर होता है। यानी कि इतना वर्ग मीटर बराबर 1.6 pakka bigha होता है। तो हमको यहां से जानना है कि भाई एक pakka bigha में कितना स्क्वायर मीटर होता है। यहां पर तो दिया गया है 4048 वर्ग मीटर में 1.6 pakka bigha होता है, लगभग 1.5 बीघा से ज्यादा। तो हमको यहां पर एक बीघा में कितना वर्ग मीटर होता है ये निकालना है। तो क्या करेंगे, सिंपली 1.6 जो है 4048 के साथ क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। ओके, तो हो जाएगा एक बीघा बराबर, जी अगर इस तरह समझ में नहीं आता थोड़ा सा लॉन्ग में चलते हैं। देखिए 4048 मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर लिखेंगे। अच्छा 1.6 pakka bigha को हम इस तरह से लिख सकते हैं, 1.6 इंटू में 1 pakka बीघा। नहीं लिख सकते हैं, आराम से लिख सकते हैं, क्योंकि 1.6 गुना इतना से करेंगे एक pakka bigha से तो 1.6 pakka bigha आएगा, है कि नहीं। आप देखिए 1.6 जो है इस टर्म के साथ गुना में है, तो अगर बराबर के इधर लाएंगे तो भागा में चला जाएगा, यानी कुल मिलाकर के एक pakka bigha बराबर, एक pakka bigha बराबर हो जाएगा 4048 metre square divided by 1.6, 1.6 होता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कीजिए, आप इसको डिवाइड कर दीजिए। डिवाइड करने पर आता है 2530, 2530 मीटर स्क्वायर आया। ये किसका मान आया, एक pakka bigha का मान आया। यानी जहां पर एक pakka bigha जो चल रहा है, जहां पर एक एकड़ में होता है 1.6 pakka bigha, वहां पर एक pakka bigha का मान स्क्वायर मीटर में होगा 2530। ओके, अब इस तरह से हम ये तो पहला एग्जाम्पल हम ले लिए, एक एग्जाम्पल ले लिए और उससे हम आपको समझा दिए। तो जैसे कि एक एकड़ में होता है 4.8 kachha bigha, तो यहां पर भी क्या कीजिएगा, जहां पर 1.6 pakka bigha लिखा था, यहाँ क्या हो जाएगा 4.6, यहाँ पर पक्का की जगह पर क्या हो जाएगा kachha bigha. अब हमको पता करना है कि एक kachha bigha में कितना एकड़ होता है, कहां पर, जहां पर एक एकड़ में 4.8 kachha bigha होता है, ठीक है। यहां पर कुछ अलग भी हो सकता है, 3.9 भी हो सकता है, 5 kachha bigha भी हो सकता है। तो सेम टू सेम यही प्रोसेस से आप एक kachha bigha का भी मान निकाल सकते हैं। फिर अलग-अलग स्टेट में इसी तरह से भी कितना स्क्वायर मीटर आएगा एक बीघा में, ये आप निकाल सकते हैं। लेकिन आपको बता देते हैं, ये जो भूमि मापतौल का जो क्षेत्रफल का इकाई है वो बहुत सारा है, कंचवासी, विश्वांसी, बीघा, एकड़, हेक्टेयर वगैरह बहुत तरह तरह का है। लेकिन हमने इस चैनल पर ऐसा बहुत सारे वीडियो अपलोड किया है जो शायद आपको एक यूनिट से, क्षेत्रफल के एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए आसान बना देता है। तो आपको उन वीडियो को भी देखना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट करना है, ताकि जो भी हम वीडियो बनाते हैं आप तक सही से पहुंचता रहे। और बहुत सारे मेरे व्यूअर और सब्सक्राइबर ये कमेंट करते हैं कि हम अपना फ़ोन नंबर दें। देखिए, फ़ोन नंबर देंगे तो फिर समस्या और बढ़ जाएगी मेरा, बहुत सारे कॉल आएंगे, मैं नहीं ले पाऊंगा तो बोलेंगे कॉल नहीं उठा पा रहे हैं, है कि नहीं। तो ऐसी स्थिति में हम फ़ोन नंबर नहीं दे पाएंगे। लेकिन अगर आपको मुझसे कांटेक्ट करना है तो आप मुझे कमेंट करें, वहां पर आपको ईमेल आईडी प्रोवाइड करवा देंगे। आप ईमेल के जरिए मुझे संपर्क कर सकते हैं और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो मुझे उम्मीद है कि एक एकड़ में कितना बीघा होता है आपको समझ में आ गया होगा। ये, ये सब आपको याद कर लेना है, ओके। और एक बीघा में फिर कितना स्क्वायर मीटर होता है, इस विधि से आपको चेंज कर लेना है। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगला वीडियो में। धन्यवाद।